हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? मैं हूं Gourav Kabra फ्रॉम Edutors और आज SFM को लेकर के हमारा पहला कॉन्सेप्ट वीडियो आ गया है। SFM CMA Final के अपने पेपर नंबर 14 में है और obviously Strategic Financial Management is an advanced form of financial management. आप सबको पता है इंटरमीडिएट लेवल पे हमने एफएम पढ़ाई है साथ में। अब SFM पढ़ने की जो बारी है उसके ऊपर में चर्चा करनी शुरू करेंगे by, by way of small small concept videos. जाहिर सी बात है ये कॉन्सेप्ट वीडियोस के लिए एक अलग से मैं प्लेलिस्ट बना के रखा हूं, जो प्लेलिस्ट आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। बाद बाकी चैनल के साथ जुड़े रहेंगे तो बहुत सारा और भी कंटेंट आपको मिलता जाएगा, तो अपडेटेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए। चलिए शुरुआत करते हैं। आज की हम लोग चर्चा शुरू कर रहे हैं और आज हम लोग डिस्कस कर रहे हैं derivatives का एक छोटा सा कॉन्सेप्ट। ये कॉन्सेप्ट है with respect to forward contracts. देखो derivatives एक बहुत यूनिक, अ, सेट ऑफ इंस्ट्रूमेंट्स हैं जहां पे आप चार तरह के प्राइमरी इंस्ट्रूमेंट्स देखते हैं, जिसमें से एक होता है फॉरवर्ड, एक होता है फ्यूचर्स, एक होता है ऑप्शंस, एक होता है स्वैप। बाकी सारे इंस्ट्रूमेंट्स पे धीरे-धीरे हम चर्चा करेंगे, लेकिन सबसे पहले आज हम जो चर्चा कर रहे हैं वो है फॉरवर्ड पे। फॉरवर्ड एक डेरिवेटिव कॉन्ट्रैक्ट होता है, एक डेरिवेटिव इंस्ट्रूमेंट होता है जो आपको बहुत पावरफुली एक एक्सपोजर पे ले जाता है और एक लेवरेज पोजीशन आपको हासिल करके देता है। ये कैसे होता है इसकी डिटेल्स कभी और जानेंगे। लेवरेज कैसे आपको फॉरवर्ड से मिलता है ये कभी और जानेंगे। जाहिर सी बात है अगर आपको इसकी जानकारी चाहिए आप उसके लिए भी कमेंट में लिखिएगा, मैं जरूर उस पर एक वीडियो बनाऊंगा, how forwards actually give you a leverage. But अभी के लिए मैं आपको इस सेशन में सिखाऊंगा कि फॉरवर्ड दरअसल होता क्या है, Forward Contract होता क्या है। एंड जैसा कि आप देख करके आए हैं ये Pricing of Forward Contracts के ऊपर में वीडियो है, तो मैं Pricing of Forward Contract क्यों ऐसा होता है उसके पीछे की भी आपको दलील दूंगा। हमेशा हम जब क्लासेस में, क्लास में कुछ भी चीज करते हैं तब ऑब्वियसली कॉन्सेप्ट्स के ऊपर में चर्चा होती है, बहुत सारी बातें होती हैं, बट प्राइमरीली जो हमारा एजेंडा होता है वो एजेंडा होता है कि भाई हम लोग को एग्जाम ओरिएंटेड पढ़ाई भी करनी है तो फॉर्मूले ये है और याद करने हैं एंड सो ऑन। पर फॉर्मूले के पीछे का जो गहरा लॉजिक है वो अक्सर ज्यादा स्टूडेंट्स मिस करते हैं क्लासेस में। क्लासेस में बताया सब जाता है लेकिन फिर भी मिस कर जाते हैं। उनके लिए ये कॉन्सेप्ट वीडियोस बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, क्योंकि इन कॉन्सेप्ट वीडियोस में हम क्लास के अंदर की हुई बातों को वापस काफी सुकून से और एक रिलैक्स मैनर में वापस डिस्कस कर पाएंगे। तो ये कॉन्सेप्ट वीडियोस बहुत अमेजिंग होने वाले हैं, जैसे कि अभी ये होने वाला है। शुरुआत करते हैं, चलिए आइए सबसे पहले हम Forward Contract का जिक्र करते हैं कि Forward Contract एक्चुअल में होता क्या है। तो देखो सबसे पहले ये बात समझ लो कि Forward Contract दरअसल एक कॉन्ट्रैक्ट है। तो कॉन्ट्रैक्ट है तो दो पार्टीज यहाँ पे इन्वॉल्व होंगी जो आपस में कोई एक दूसरे को वादा कर रही है। इसमें एक पार्टी होती है जिसे हम कहते हैं लॉन्ग, जैसे कि आप अभी स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, और दूसरी पार्टी होती है जिसे हम कहते हैं शॉर्ट। इनकी ऐसे कोई हाइट वगैरह का बात नहीं हो रहा है यहाँ पे, इन पार्टीज का नाम ही हो जाता है, एक हो जाता है लॉन्ग फॉरवर्ड, एक हो जाता है शॉर्ट फॉरवर्ड। जो लॉन्ग होता है वो शॉर्ट को एक वादा करता है। वो वादा क्या है? वो वादा है that he agrees to buy something. वो समथिंग क्या है हम बात करेंगे उसके ऊपर। लेकिन लॉन्ग ने शॉर्ट को वादा किया कि भाई मैं तेरे से खरीदूंगा, खरीदा नहीं है, खरीदूंगा, करेक्ट। और वैसे ही शॉर्ट वापस लॉन्ग को बोल रहा है कि भाई मैं तेरे को बेचूंगा। तो दोनों एक दूसरे को एक वादा किए, ये वादा ऐसा है कि दोनों अपनी प्रोमिसेस अगर फुलफिल कर लेते हैं तो ये कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायरी के दिन खत्म हो जाएगा। लॉन्ग ने कोई चीज खरीदने की बात करी है और शॉर्ट ने कोई चीज बेचने की बात करी है। एक बार इमेजिन कीजिए कि एक मंडी और मंडी में अनाज बिक रहा है। फार्मर खेती करने से पहले या फिर मैं कह सकता हूं हार्वेस्टिंग से पहले अपने अनाज का एक रेट फिक्स करके जा सकता है, करेक्ट। वो मंडी में जाएगा और मंडी में जो महाजन है उससे जा करके बोलेगा भाई साहब मेरे को अपनी जो फसल है उस फसल को बेचना है तीन महीने बाद, तो तीन महीने बाद फसल का क्या दाम लगाओगे आज ही बता दो। I would like to agree to sell to you, would you like to agree to buy with buy from me. तो यहाँ पे एक दूसरे के साथ अगर इस तरह का कोई कॉन्ट्रैक्चुअल अग्रीमेंट कर पाए जहां पे एक पार्टी बोल रहा है ठीक है मैं खरीदेगा, एक पार्टी बोल रहा है मैं बेचेगा, अभी तय हो गया होगा बाद में, तो इसे हम कहते हैं फॉरवर्ड। ये है Forward Contract. ये Forward Contract की और ज्यादा गहराइयों में जानते हैं और सबसे पहले इसके फीचर्स के बारे में डिस्कस करते हैं। देखो अगर मैं इसके फीचर्स डिस्कस करने जाऊं तो मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि यहां पे एक अंडरलाइंग सिक्योरिटी होती है। अब अंडरलाइंग कुछ भी हो सकता है, देखो अंडरलाइंग के नाम पे कुछ भी हो सकता है, it can be a security, it can be a commodity. जैसे मैंने अभी जो एग्जांपल दिया उसमें मैंने फसलों का एग्जांपल दिया, करेक्ट, मैंने कोई क्रॉप का एग्जांपल दिया तो वो तो कमोडिटी है, पर वहीं पे ये स्टॉक्स के ऊपर में भी क्रिएट हो सकते हैं, ये आप चाहें तो फिक्स्ड इनकम इंस्ट्रूमेंट्स के ऊपर में भी क्रिएट कर सकते हैं, किसी भी सिक्योरिटी के ऊपर में डेरिवेटिव क्रिएट किया जा सकता है। बस उसमें दो पार्टी है, दोनों पार्टी आपस में ये वादा कर दें कि भाई मैं खरीदूंगा और मैं बेचूंगा। सो एक अंडरलाइंग यहां डेफिनेटली होता है, क्या चीज की खरीद बेच होनी है ये तो कम से कम डिफाइंड होना चाहिए। So there will be an underlying, और वो अंडरलाइंग जो है वो कोई भी सिक्योरिटी या कमोडिटी हो सकती है। Now interesting बात यह है कि ये जो वादा है, इस वादे में आपका जो प्राइस है वो प्राइस पहले से अग्रीड है, यानी वो स्पेसिफाइड प्राइस है। हम ये जो लेवा बेची करेंगे, ये जो बाइंग एंड सेलिंग का आपस में इंटरेक्शन करेंगे, ये करेंगे जरूर, लेकिन आज नहीं। ये अग्रीमेंट होने वाला है एट अ फ्यूचर पॉइंट, लेकिन प्राइस आज ही तय हो गया। जैसे मैंने फार्मर का एग्जांपल दिया, फार्मर मंडी में जा करके जो महाजन है उसके साथ में बात कर रहा है, प्राइस आज तय कर रहा है, एग्जीक्यूशन बाद में करेगा। सो यहां पे फार्मर जो है वो एक स्पेसिफाइड प्राइस लेकर के जाएगा। और आज की जो ये कॉन्सेप्ट वीडियो है इसमें चर्चा यही है कि ये स्पेसिफाइड प्राइस भला कैलकुलेट कैसे होता है। So will know that obviously हम इसको डिटेल में समझेंगे कि ये फॉरवर्ड प्राइस कैलकुलेट कैसे होता है, लेकिन इतना जरूर है कि ये फॉरवर्ड प्राइस तय हो जाता है डे वन पे ही, यानी जिस दिन कॉन्ट्रैक्ट होगा उसी दिन तय हो जाएगा, लेकिन कॉन्ट्रैक्ट की जो एक्सपायरी होती है उस दिन ये पैसे की अदला बदली होगी और जो कमोडिटी है उसकी भी अदला बदली होगी।
जैसे यहाँ पे देखो एक्सपायरी पे लिखा है कि एक्सपायरी क्या होती है, सेटलमेंट वाली दिन होती है जो कि यूजुअली एक, दो या तीन महीने दूर होती है। मैं ये फ्यूचर्स के प्रोस्पेक्ट से समझा रहा हूं। इंडिया में फ्यूचर्स जो है वो मार्केट फॉरवर्ड जैसा ही है, फॉरवर्ड बस थोड़ा अनरेगुलेटेड स्पेस है, रेगुलेटेड स्पेस होता है फ्यूचर्स, जहां पे एक, दो और तीन महीने के कॉन्ट्रैक्ट्स फ्लोट करते हैं। तो ये एक, दो, तीन महीने की इसकी एक्सपायरी हो सकती है। एक महीने की एक्सपायरी का मतलब ये होता है कि प्राइस जिस दिन तय हुआ है उस दिन से एक महीने के बाद, एग्जैक्ट एक महीने के बाद में, डे वन जिस दिन ये कॉन्ट्रैक्ट आया उसके एग्जैक्ट एक महीने के बाद में ये कॉन्ट्रैक्ट एक्सपायर हो जाएगा, यानी उस दिन वो लेवा बेची होगी और जो प्राइस तय हुआ था उसी पे होगी। अगर यही दो महीने हो तो ये दो महीने बाद लेवा बेची होगी। किसी ने अग्री टू बाय किया, किसी ने अग्री टू सेल किया, तो कभी तो ये अग्रीमेंट एग्जीक्यूट भी होगा, तो वो एग्जीक्यूशन होता है दो महीने बाद, जबकि प्राइस सेट हो जाता है डे जीरो पे, और ऑब्वियसली तीन महीने वाले पे तीन महीने पे होगा। तो यहाँ पे ये अंडरलाइंग फीचर्स बहुत कमाल के, और ये समझना बहुत ज्यादा जरूरी है कि फॉरवर्ड कुछ नहीं है, फॉरवर्ड वादा है, वादा वादा है दो लोगों के बीच का। एक बोलता है मैं खरीदेगा, एक बोलता है मैं बेचेगा, प्राइस दोनों ने सेट कर लिया, दोनों को यह भी पता है कि किस दिन खरीदना बेचना करना है। अब बात यह आती है कि किस भाव पे हम अग्री करें। अब आप खुद सोचो, आप मुझे बेचने आओगे और मैं कुछ खरीदने जाऊंगा, तो हम दोनों को एक अग्रीड प्राइस पे तो आना पड़ेगा। और सच बताऊं, वो प्राइस बहुत इंपॉर्टेंट है। वो प्राइस अगर हमने करेक्टली डिटरमाइन नहीं किया तो फिर कोई तीसरा पार्टी मजा ले लेगा हमारे इस गलती का। ये तीसरा पार्टी कौन है, वही मैं समझाने जा रहा हूं। और यही चीज को समझाने के लिए मैं अब आपको बता रहा हूं कि फॉरवर्ड प्राइस जो होता है उसको सेट करते वक्त हम सिर्फ ये देखते हैं कि कहीं आर्बिट्राजर कुछ कमा ना ले। अगर आप कल को ये सोचो यार आर्बिट्राजर कौन होता है, तो धीरे-धीरे आप ये सीखोगे SFM में। पर बेसिकली आर्बिट्राजर के बारे में एकदम ब्रीफ इंट्रोडक्शन देता हूं। ये वो मार्केट पार्टिसिपेंट्स होते हैं जो ना एक पैसा घर से लगाते हैं और ना एक रुपए की रिस्क लेते हैं, यानी ना रिस्क लेते ना इन्वेस्ट करते, फिर भी पैसे कमा लेते हैं। ये पैसे कमाते हैं because हमने कोई गलती की होती है। जब भी हम मार्केट में कोई भी गलत प्राइस सेट कर देते हैं कॉन्ट्रैक्ट का, यानी मिस प्राइसिंग हो जाता है। ये देखो प्राइस सेट करना किसका काम है, बायर और सेलर का। तो जब बायर सेलर ने मिलकर के गलती करी, दोनों ने एक गलत प्राइस पे अग्री कर दिया, तो उस केस में हो जाती है प्रॉब्लम, और वो प्रॉब्लम होती है मिस प्राइसिंग की। इस मिस प्राइसिंग को जैसे ही ढूंढ लेगा आर्बिट्राजर, वो ना घर से पैसा लगाएगा ना कोई रिस्क लेगा, उसके लिए फिर भी प्रॉफिट बन जाएगा। अब ये कैसे होगा, आइए डिस्कस करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, हमने फॉरवर्ड का जो एक, अ, फॉर्मूला पढ़ा है, जिस फॉर्मूले के हिसाब से फॉरवर्ड का प्राइस होना चाहिए वो है ये। ये फॉर्मूला क्या है, F T is equal to S zero into one plus R F to the power T. अगर इस फॉर्मूले को आप टाइम वैल्यू ऑफ मनी से कोरिलेट करना चाहें तो ये फॉर्मूला फ्यूचर वैल्यू जैसा ही है। Future value is equal to present value into one plus I to the power N. इस फॉर्मूले में और ऊपर वाले फॉर्मूले में कोई भी डिफरेंस नहीं है। ये सेम आप कंपाउंडिंग के टाइम पे फॉर्मूला पढ़े थे टीवीएम में, ये वही फॉर्मूला है, बस ऑब्वियसली इसके टर्मिनोलॉजी बदल गए हैं।
FP has become future price, present value has become spot price, risk free rate जो है वो हमारा इंटरेस्ट रेट है, और यहाँ पे जो एन है वो है टी। सबसे पहले बात यही आती है कि यहाँ पे अगर हम फॉर्मूले के हिसाब से जाएं, देखो फॉर्मूले के हिसाब से जो फॉरवर्ड प्राइस है उसका फॉर्मूला होगा ये ना, करेक्ट। तो इस फॉर्मूले के हिसाब से ये प्राइस होना चाहिए, स्पॉट प्राइस है hundred rupees, risk free rate है टेन परसेंट तो वन पॉइंट वन जीरो, एंड ये एक साल का कॉन्ट्रैक्ट है तो पावर में वन होना चाहिए। तो इस हिसाब से फॉरवर्ड प्राइस हंड्रेड एंड टेन होनी चाहिए, correct. The forward price should be hundred and ten, आपको दिखा नहीं, अब दिखेगा, करेक्ट। लेकिन क्या ये हो रहा है? नहीं, हमने प्राइस तय कर दी हंड्रेड एंड ट्वेंटी, अब बखेड़ा हो जाएगा बॉस। हमने एक गलती कर दी, हमने गलती ये की कि इसका प्राइस नियमों के अनुसार सेट नहीं किया, हमने कुछ गलती की है। अब इस गलती से होगा क्या? एक मिस प्राइसिंग हो जाएगी, the forward price is mispriced, and अब आर्बिट्राजर इसका मजा कैसे लेगा? बहुत इजी है। आर्बिट्राजर क्या क्या करेगा? आर्बिट्राजर ने देख लिया कि जो सौदा एक सौ दस में होना चाहिए था वो सौदा हो रहा है एक सौ बीस में, तो वो भी इस सौदे में पार्टिसिपेट करना चाहेगा बिना पैसे लगाए, बिना रिस्क लिए। वो क्या करेगा? वो आकर के सबसे पहले बाजार से सौ रुपए उधार ले लेगा, वो बाजार से सौ रुपए उधार ले लेगा, करेक्ट। और उधार लेकर के दस परसेंट ब्याज जो कि रिस्क फ्री रेट है उस पे एक साल तक के लिए लोन लेने के लिए अग्री हो जाएगा। इसके बाद में उसको यह भी पता है कि मुझे एक साल बाद सौ नहीं बल्कि एक सौ दस रुपए चुकाने हैं। आपके मन में आएगा ये सौ रुपए जो उधार लिया इसका करेगा क्या? ये इमीडिएटली जो अंडरलाइंग है उसको बाजार में जाके खरीद लेगा, अंडरलाइंग बॉट स्पॉट। अब इसका मतलब क्या है? आज के आज कैश मार्केट में वो अंडरलाइंग को खरीद के बैठ जाएगा। अंडरलाइंग कोई भी कमोडिटी हो सकता है। फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम एक एग्जांपल मैंगो का ले रहे हैं, ठीक है। कोई एक मैंगो है, उस मैंगो पे ये सौदा हो रहा था, एक सौ बीस रुपए का सौदा हो रहा था, तो इस भाई साहब को ये सोची कि मैंगो तो सौ रुपए में मिल ही रहा है ना, ठीक है, और मान लेते हैं ये मैंगो अभी तक राइप नहीं हुआ, it will take few months to ripe, या एक साल लगेगा इसको राइप होने में, एक बार मान लेते हैं, कुछ भी यार पेरिशेबल नहीं मानते एक बार, ठीक है ना। चलो मैंगो नहीं चलता है तो यार कोल का एग्जाम्पल ले लेते हैं, ठीक है। मैंगो पेरिशेबल है तो फिर आप बोलोगे एक साल कैसे चलेगा, तो कोल का एग्जाम्पल ले लेते हैं। अब कोल का अगर मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं, सौ रुपए में ये कोल तो खरीद ही सकता आज, ये सौ रुपए में आज ही कोल खरीद के बैठ जाएगा और फिर जाकर के Forward Contract जो कर रहा है ना महाजन, उसको बोलेगा कि मैं भी कोल बेचना चाहता हूं, I also want to agree to sell. तो ये अग्री टू सेल करके आ जाएगा, क्योंकि वो महाजन एक सौ बीस रुपए में ऑफर कर रहा है, तो ये भी उसके साथ सौदा करके आ जाएगा। अब देखो तमाशा, तमाशा ये होगा कि इस भाई साहब का एक रुपया जेब से नहीं लगा, क्योंकि इसने सारा काम बोरोइंग पे किया, बोरो किया बाजार से सौ रुपया, उसी पे अंडरलाइन खरीद के बैठा है, स्पॉट इसके पास ऑलरेडी अंडरलाइन है, यानी कि कोल लेके बैठा है ये।
और फिर जाकर के सौदे में ये कर दिया कि एक साल बाद मैं कोल बेचूंगा, और वो एक साल बाद जो कोल बेच रहा है उसका भी दाम तय करके आ गया एक सौ बीस रुपए। अब देखो इसकी पोजीशन कितनी सही है। इसको पता है इसको एक साल बाद एक सौ बीस रुपए मिलेंगे क्योंकि इसने सौदा कर लिया है। इसको यह भी पता है कि जो उसने लोन ले रखा था उस लोन पे इसको एक सौ दस रुपए चुकाने हैं, सौ रुपए प्रिंसिपल के, इंटरेस्ट के और दस रुपए, तो वो एक सौ दस रुपए चुकाएगा भी। लेकिन नेट में इसको पता चल गया कि मैं दस रुपए यहां पे कमा लूंगा। ये आर्बिट्राजर का कमाल है। ये आर्बिट्राजर का कमाल क्यों है पता है? क्योंकि जो प्राइस एक सौ दस होना चाहिए था वो प्राइस आपने सेट क्या किया एक सौ बीस। यही आपका गुनाह है, यही आपका गुनाह है, इसी को हम कहते हैं मिस प्राइसिंग। और देखो इस मिस प्राइसिंग की वजह से बायर सेलर का छोड़ो, एक थर्ड पार्टी आकर के पैसा कमा के जा रहा है। इसको अगर आपको रोकना है, और, और ये दोनों केसेस में हो सकता है, आपने एक सौ दस के जगह सौ रुपए अगर प्राइस सेट किया ना तो भी ये आर्बिट्राज का कमाल कर सकता है। कैसे क्लास में सीखेंगे हम, कैसे पूरा पूरा हम क्लास में सीखेंगे, क्लास के सारे डिटेल्स अभी आपके सामने फ्लैश भी हो रहे हैं। जस्ट इन केस SFM आपको एनरोल करना हो आप कर सकते हैं, बैच शुरू होने वाला है। लेकिन अभी मैं बता दूं आर्बिट्राजर उस हालत में भी मजा लेगा आपका कि भाई तुमने प्राइस एक सौ दस के जगह सौ सेट किया ना, चलो उसमें भी वो मजा ले सकता है। सो नटशेल में देखा जाए तो भाई साहब ये हमसे, ये हमसे पैसे कमा ही लेगा, ये मिस प्राइसिंग को एक्सप्लॉइट करेगा ही करेगा। तो इसको रोकने के लिए सिर्फ एक ही उपाय है कि फॉर्मूला जो है उसको हम फॉलो करें। और फॉर्मूला क्या कहता है? फॉर्मूला ये कहता है कि भाई साहब जो फॉर्मूला है उसको फॉलो करना पड़ेगा, और वो फॉर्मूला है F T is equal to S zero into one plus R F to the power T. आपके माइंड में ये आ रहा होगा कि भैया यहाँ पे सब समझ में आ रहा है, ये फ्यूचर वैल्यू है, ये प्रेजेंट वैल्यू है, सब समझ में आ रहा है, क्यों आप रिस्क फ्री रेट ले रहे हो, बस ये समझा दो। तो बस इसका कारण यही है, रिस्क फ्री रेट इसलिए ले रहे हैं क्योंकि हम ये सारा काम करने से रोकेंगे आर्बिट्राजर को। अगर कोई रिस्क टेकर है और वो पैसे कमा रहा है, हमको उससे कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि उसने रिस्क ली, रिस्क लेके कोई पैसा कमाए उसको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, मार्केट को भी उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। पर बिना रिस्क लिए अगर आप पैसे कमा लेते हो तो वो एक बड़ी समस्या है, एंड उसी को रोकने के लिए हम अपनी प्राइसिंग रिस्क फ्री रेट पे करते हैं ताकि कम से कम आर्बिट्राजर पैसे ना कमा पाए, कोई रिस्क फ्री रेट से ज्यादा ना कमा पाए। ठीक है ना। सौ रुपए अगर आप कहीं पे भी इन्वेस्ट करते हो दस परसेंट के रिस्क फ्री रेट पे, तो एक साल बाद वो एक सौ दस रुपए ही होगा, आपको भी पता है, और वो रिस्क फ्री है तो वो होगा ही होगा एक सौ दस। तो बस आपको भी अपना फॉरवर्ड प्राइस एक सौ दस ही सेट करना चाहिए ताकि आर्बिट्राजर्स कोई भी तरह से यहां पे पैसे ना कमा पाए। तो ये है इसके पीछे का पूरा रीजनिंग, क्यों Forward Contract को इस तरह से प्राइस किया जाता है, आर्बिट्राजर का इसमें क्या रोल है, लॉन्ग शॉर्ट कौन क्या है, वो सारी बातें यहाँ पे अब आपको समझ में आई होंगी। I hope आपको पूरी पोजीशन फॉरवर्ड की समझ में आई, सारी पोजीशंस भी समझ में आ गई, लॉन्ग कौन शॉर्ट कौन।
और प्राइसिंग भी समझ में आ गया। एंड इसी तरह की और भी वीडियोस का आपको इंतजार रहेगा। उसके लिए मैं आपको यही कहूंगा कि डिस्क्रिप्शन को जरूर से विजिट करें। enrollment से लेकर के आपके प्लेलिस्ट के सभी लिंक्स नीचे आपको मिल जाएंगे, वहां पे जाकर के उन लिंक्स को फॉलो करें। एंड इस तरह के और कौन से कॉन्सेप्ट वीडियोस आपको चाहिए उसके आइडियाज मुझे दें कमेंट में डाल करके। बात बाकी चैनल को सब्सक्राइब किया होगा आपने, ये उम्मीद करता हूं, और लाइक शेयर कमेंट जो आप करते हैं वो जरूर करेंगे। तब तक के लिए मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, enjoy yourselves please, and please पढ़ाई करते रहिए। बाय।